नमस्कार दोस्तों, आपने नवरात्रों के बारे में तो सुना है। दुर्गा माता के जो नवरात्रे आते हैं उसमें नौ माताओं की पूजा की जाती है, लेकिन नौ माताओं की देवियां जो अलग अलग नाम से पुकारी जाती हैं उनमें से एक माता है जो ब्रह्मचारिणी है, जिन्हें हम नवरात्रि के दूसरे दिन पूजते हैं। कहा जाता है ये साधक सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण पूजा मानी जाती है। जितने भी साधु और साधक होते हैं उनके लिए ये माता सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण मानी जाती है। उनके चरणों में वह हमेशा अपना ध्यान लगाए बैठते हैं और चाहते हैं कि माता का आशीर्वाद उन्हें मिले। कहा जाता है Mata Brahmcharini ने घोर तपस्या करने के बाद भगवान शिव को पति के रूप में पाया था। इसी कारण से उनका नाम तपचारिणी पड़ा था और वह घोर तपस्या के कारण ही पड़ा था। इसलिए साधु और जितने भी साधक होते हैं इस दिन का बहुत बेसब्री से इंतजार करते हैं ताकि माँ ब्रह्मचारिणी के चरणों में वह अपना ध्यान लगाए और उन्हें उन्हें भी घोर तपस्या के बाद माता का आशीर्वाद मिले और उनके चरणों में ध्यान लगाने के बाद जितनी भी उन्होंने साधक और तपस्याएं की हैं उसका फल भी मिले, क्योंकि माता को आदि शक्ति का रूप भी माना जाता है। ब्रह्मचारिणी माता की कहानी इस प्रकार है। हम सभी जानते हैं कि पार्वती माता भगवान शिव को बहुत ज़्यादा प्रेम करती थी। जब उन्हें इस बात का एहसास हुआ कि वह भगवान शिव को प्रेम करती हैं तो उसके लिए उन्होंने घोर तपस्या करना शुरू कर दिया। उन्हें यह सलाह भगवान मुनिवर ने दी थी। मुनिवर तो आप सभी जानते हैं कि इधर की बात उधर करना उनका सबसे बड़ा काम होता था, तो इसीलिए उन्होंने ही बताया कि भगवान को अगर पाना है तो उसके लिए आपको तपस्या करनी होगी। पार्वती तपस्या के लिए आराम से तैयार हो गई और तपस्या करने के लिए वह जंगल में चली गई। उनके हाथ में कुछ नहीं, सिर्फ एक करमंडल और चंदन की माला थी। भव्य थी वह देखने में और वैसे तो माता सुंदर ही थी, और उसी कारण से माता ने अपनी घोर तपस्या की और घोर तपस्या के साथ साथ प्रकृति की जितनी भी मार थी उसे भी झेला। उस चीज़ को देखकर भगवान शिव प्रसन्न हुए और भगवान शिव ने स्वीकृति प्रदान की कि वह उनकी पत्नी बन सकती हैं और वह शादी के लिए तैयार हो गए। और उन्होंने पार्वती माता को इस धर्म और उन्होंने ही माता पार्वती का ब्रह्मचारिणी नाम रखा ताकि लोगों को पता चले कि लोग अगर घोर तपस्या से और सच्चे मन से प्रार्थना करते हैं तो भगवान शिव की उन पर बहुत ही कृपा रहती है। तो इस प्रकार हुआ माता पार्वती और शिव का विवाह और इसी वजह से उनका नाम ब्रह्मचारिणी भी पड़ा। और माना जाता है कि नवरात्रि के दूसरे दिन यदि आप शाम को आरती करते हैं और माता की पूजा करते हैं और पूजा में ध्यान लगाते हैं तो इससे आपको माता पार्वती और भगवान शिव दोनों का ही आशीर्वाद एक साथ मिलता है। ऐसा करने से आपको बहुत सारे नर्क से छुटकारा मिलता है और सारी समस्या और बाधाओं को दूर करता है। तो ये है ब्रह्मचारिणी माता का रूप और ये पार्वती का ही दूसरा नाम है। मेरी इस Video को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।